बिना बैंक स्टेटमेंट, बिना इनकम प्रूफ, बिना सैलरी स्लिप, बिना किसी डॉक्यूमेंट्स कि अगर आपको भी लोन चाहिए तो आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव इस मोबाइल के स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। आपको यहाँ पे एक एक किसी मैडम का आपको यहाँ पे फोटो दिख रहा है, हो सकता है कि आपको ब्लर दिख रहा होगा क्योंकि ये मैं रिवील नहीं करना चाह रहा हूँ। तो ओके, आज के इस वीडियो को आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। पैसे की अगर नीड है, ज़रूरी है, पैसे के बिना आपका काम रुका हुआ है और कहीं से भी नहीं मिल रहा है, आप थक चुके हो, तो भाई यहाँ से लोन तो सौ प्रतिशत नहीं भाई वन थाउजेंड परसेंट होता तो वो भी मैं बोलता, लेकिन वो नहीं होता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन प्रेस कीजिएगा ताकि इस चैनल की आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए। कोई भी अगर आपके मन में सवाल आता है इस वीडियो को देखने के बाद, कुछ नहीं समझ में आती है, कुछ भी डाउट, तो आप मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। और हाँ, इस तरह से अगर आपके साथ मतलब कि कुछ इस वीडियो को देखने के बाद आपके भी मन में कुछ सवाल आएगा तो कुछ सवाल आप ये इंस्टाग्राम पे भी पर्सनली इस तरह से भी आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपके दिमाग में कोई बेस्ट एप्लीकेशन है जिसे आपने लोन कभी लिया हो या सुना है, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ उसका नाम आप सजेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैडम ने मुझे पूरा इंस्टाग्राम पे पूरा स्क्रीनशॉट के साथ, प्रूफ के साथ इन्होंने दिया है, तो मुझे बहुत खुशी हो रहा है आप लोगों के साथ में इस बात को शेयर करने के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ओके, फाइनली अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हो, इन्होंने सबसे पहले ये क्वेश्चन किया है कि सर यहाँ पे लोन अप्लाई करना है, ये सब एप्लीकेशन सही है क्या? तो ये सब, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है और यहाँ पे रैपिड रूपी ये भी सही है। ओके मैडम, अगर आप देख रही होंगी तो शायद आपको मैं यहाँ पे आंसर भी दिया हूँ, आप यहाँ पे देख रहे हैं, और आपको मैं आपकी दी हुई क्वेश्चन की मैंने आंसर यहाँ भी दे दिया। ये सारे एप्लीकेशन सही है, आप इन लोगों से मतलब लोन ले सकते हैं। ओके, फाइनली स्क्रीन ऊपर लेके जाते हैं और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपके साथ कैसा होगा अगर आपने नौ हज़ार रुपये लोन लिया है। ओके, नौ हज़ार रुपये आपने लोन लिया है और छः दिन बाद में मेरा सोलह हज़ार लिया। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, मेरा कहने का मतलब ये है कि ये एप्लीकेशंस मतलब एक मैडम ने एक ऐसे एप्लीकेशन से लोन लिया है जहाँ पे किसी तरह से कोई भी इनकम प्रूफ, बैंक प्रूफ कुछ भी इनसे नहीं पूछा गया था, सिर्फ इनसे एक मोबाइल नंबर और इनसे एक आधार कार्ड, pan card शायद लिया गया होगा शायद, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ताकि इससे आप ध्यान से पढ़िए जहाँ से इन्होंने भेजा है। मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, जैसे कि पहला ये वाला है। अब थोड़ा सा आप जो है इसे ध्यान से पढ़ लेना, शायद स्क्रीन पे दिख रहा है तो आप रोक के रोक के आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ भी इसे भी मैंने ओपन किया है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। ओके, आप रोक के वीडियो को रोक दो और उसके बाद यहाँ पे रीड कर लो भाई। जबकि मैं हर एक वीडियो में मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप इस तरह से एप्लीकेशन में आप जो है वो मत लोन अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे देखिए लिया था इस देखो किस तरह से गाली आ रहा है, मतलब कि ने आज तक भुगतान नहीं किया, सात दिन का कर्ज लिया था लेकिन एक महीना हो गया, इस भिखारी मतलब भिखारी ऐसे ऐसे मतलब आपको पता चल रहा है ये ये ना मैडम को ब्लैकमेल कर रहे हैं लोग, ये लोग, ठीक है, ये लोग मतलब कि कॉल करके, ये आप यहाँ पे देख लीजिए ये किस तरह से यहाँ पे मैडम ने स्क्रीनशॉट यहाँ पे शेयर किया है। मैं आपको इस वीडियो में भाई वही चीज़ इंफॉर्मेशन देने का कोशिश कर रहा हूँ कि देख लीजिए, आप देखिए यहाँ पे जितने भी इनका नंबर है, मतलब कि इस मैडम का व्हाट्सअप में जितने लोग इनके कॉन्टैक्ट लिस्ट में सभी के पास ये इन लोगों ने मतलब कि गंदे इमेजेस और इस तरह से गालियाँ मतलब शेयर कर रहे हैं। हालांकि मैंने वीडियो में बताता भी हूँ कि आप बिना सोचे समझे किसी भी एप्लीकेशन से, प्ले स्टोर से खुद की मर्जी से भाई एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके लोन अप्लाई नहीं करना है जब तक कि आप उसके बारे में नहीं समझ पाए कि ये R B I N B F से रजिस्टर्ड है या नहीं है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट is कि आपने लोगों को फीडबैक को चेक करना है, राइट ना। इस वीडियो में वो भी बता देता हूँ कि फीडबैक आपको कैसे देखना है, कैसे मालूम चलेगा। ओके, आप यहाँ पे देखिए, फिर लास्ट में इन्होंने क्या बोला यहाँ पे आप देख लीजिए, आप खुद ही यहाँ पे आप पढ़ लीजिए भाई थोड़ा सा आ, मतलब वीडियो को रोक करके। सिर्फ यही मैसेज है मेरे पास, मैंने लोन मत लोन अमाउंट अब पूछने मैसेज किया था, नौ हज़ार देखा, छः दिन बाद मेरा सोलह हज़ार लिया था, ऐसा मतलब शायद मतलब शो कर रहा है ऐसा कुछ। वो एक को सैलरी आते ही एक मिनट में मेरी सैलरी पूरी उनको देनी पड़ी, सोलह हज़ार बीस दो सौ रुपये सैलरी हुई थी मेरी। मतलब आप थोड़ा सा समझिए कि उन्होंने लोन कितना लिया और उनको मिला किस तरह से। जबकि हालांकि मैडम ने मुझे यहाँ पे फीडबैक भी शेयर किया है, यहाँ पे आप देख लीजिए सिंगल रेटिंग के साथ में है, फिर भी मैडम ने मतलब किस तरह से अप्लाई किया I don't know, but आपको इस तरह से मिस्टेक बिल्कुल ही नहीं करना है। और यहाँ पे भी आप देख लीजिए, यहाँ भी मैडम ने मतलब लिखा भी है कि लास्ट मंथ सब के साथ ऐसा ही हुआ है। अब देखिए भाई इस तरह से मैं एक लोन एप्लीकेशन भी आपको मैं बताता हूँ प्ले स्टोर पे, जो आपको बिल्कुल ही आपको आ, मतलब कि किसी और एप्लीकेशन में फ्रॉड होने से मतलब आप बिल्कुल अलर्ट हो जाएंगे कि मतलब कि इस तरह से कैसे हो रहा है। तो चलिए ये सारे चीज़ आपने समझ गया कि यहाँ पे मैडम ने नौ हज़ार के बदले में सोलह हज़ार, मतलब क्या ही बोलूँ मतलब। और यहाँ पे जो गालियाँ जो यहाँ पे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे जो गाली लिख करके जो इतने गंदे गंदे मतलब गालियाँ ये मैसेज कर रहा है, व्हाट्सअप कर रहा है, उसका तो कोई हिसाब ही नहीं है। मतलब इतनी ख़राब ख़राब मतलब गालियाँ कर रहा है, उसको मैं क्या बताऊँ। प्रोसेसिंग फीस भी आप देख लीजिए भाई, यहाँ पे बहत्तर सौ साठ रुपये प्रोसेसिंग फीस, अमाउंट सिर्फ नौ हज़ार, क्या ही हो गया मतलब। How much money will, मतलब यहाँ पे बैंक में कितना आएगा भाई यहाँ पे, वो तो अब थोड़ा सा सोच करके देखिए भाई, लोन एप्लीकेशन में कुछ भी सजेस्ट करता है और आपको मिलता कुछ और है। यहाँ पे एक एप्लीकेशन मैं यहाँ पे एक बताता हूँ, इससे आपको पता चल जाएगा। ये एप्लीकेशन को आप देख लीजिए, ये एप्लीकेशन को आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे देखिए ये फोर पॉइंट सिक्स की रेटिंग है। लोग अक्सर इसी के ऐसे ही लोगों के साथ प्रॉब्लम हो रहा है। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अगर फेसबुक पे अगर आप शेयर कर सकते हो तो शेयर कीजिएगा, लाइक तो जरूर कीजिए। ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और आप देख लीजिए, आप यहाँ पे आपको जो है ना सिर्फ यहाँ पे आपको फाइव स्टार का ही रेटिंग दिखेगा। आप यहाँ पे देखिए थोड़ा, और एक भी एप्लीकेशन की मतलब कि ये रेटिंग जो है वो जेन्युइन नहीं है, सारे के सारे फर्जी है, फेक मतलब रेटिंग है। आप देखिए, अब ऐसे एप्लीकेशन से अगर आप यदि लोन लेते हो तो भाई आपके साथ भी मतलब इसके इससे लोन नहीं लिया था उन्होंने, किसी और एप्लीकेशन से लिया था, लेकिन जस्ट आपको एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो इस तरह से भाई लोन एप्लीकेशन से I request की आपको जो फीडबैक लोगों की रेटिंग मतलब रेटिंग यहाँ पे शो करेगा, फीडबैक जो मैंने अभी दिखाया, डाउनलोडिंग भी शो करना है, फीडबैक से आपको पता चल जाएगा कि बाकी लोगों के साथ क्या हुआ है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ स्पेशल लिंक्स है, जिस तरह से मतलब आपको आपके साथ किसी तरह से कोई भी स्कैम और फ्रॉड वाली बात नहीं होगी। इनकम प्रूफ, बैंक स्टेटमेंट में सॉल्यूशन नहीं मांगी जाएगी। अगर आपके पास नहीं है, बिल्कुल फर्स्ट टाइम लोन अप्लाई है तो लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन वो भी चेकआउट कर लीजिए। और हाँ, अगर आपके पास और नेट बैंकिंग है और सिक्स हंड्रेड आपकी सिबिल स्कोर है तो उसका भी लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसे भी आप चेकआउट कर लीजिएगा। आप कोई भी सवाल अगर आपके मन में है, कुछ सोच रहे हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस तरह से प्रॉब्लम अगर आपके साथ आया है, मतलब ऐसी कोई भी प्रॉब्लम अगर आपके साथ आया है तो आप मुझे इस इंस्टाग्राम पे मुझे इसी तरह से जैसे मैडम ने आ, मुझे सेंड किया है, आप भी ऐसे ही सेंड कर सकते हैं। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसी एक और इंटरेस्टिंग एक जेन्युइन वीडियो के साथ में। एक इन्फॉर्मेशन और भी मैं आपको देना चाहूँगा, ठीक है। अभी यस्टरडे मैं किसी का मतलब एक मतलब पड़ोस में एक भाई ने मुझे लोन अप्लाई करने के लिए बोला है, ठीक है, उनको फाइव लाख की ज़रूरत था। आपको भी मैं बताता हूँ, छः सौ सिबिल स्कोर है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर लीजिएगा। सिक्स हंड्रेड सिबिल स्कोर पे है, सिर्फ आपको नेट बैंकिंग वेरिफिकेशन करना है। तो ये यहाँ पे एक मुझे आधार कार्ड मिला है, अब यहाँ पे के वाई सी नहीं हो रहा है, तो ये कॉमन है, काफ़ी लोगों को नहीं पता है, कमेंट भी आता है। और यहाँ पे आ, बिल्कुल फिजिकल मेरे साथ हुआ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। इनका पैन कार्ड आप यहाँ पे देख पा रहे हो, इनका पैन कार्ड और ये आधार कार्ड मेरे पास है, और इससे जो रजिस्टर्ड जो नंबर हुआ है आधार कार्ड से, वो नंबर ही नहीं है, तो भाई वो कॉमन है, वो होना चाहिए। के वाई सी तो मस्ट है अगर आप किसी भी एप्लीकेशन में लोन लेते हैं तो। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसी एक और इंटरेस्टिंग एक जेन्युइन एक हेल्पफुल वीडियो के साथ में। तब तक के लिए thanks for watching and take care.